Students welcome to my YouTube channel. ये क्वेश्चन quadratic equation से है। क्वेश्चन है if one root of the quadratic equation quadratic equation है three x square plus p x plus four equal to zero is two by three एक रूट जो है वो टू बाई थ्री है। Then find the value of p जो यहाँ पे अननोन है p and the other root जो सेकेंड रूट हमें फाइंड करना है। तो सबसे पहले तो इसको मैं स्टैंडर्ड फॉर्म से आपको कंपेयर करके दिखाता हूँ। Three x square plus p x plus four equal to zero. Standard form जो होती है इक्वेशन की वो होती है a x square plus b x plus c equal to zero. A जो है वो थ्री आएगा, बी कॉफिशिएंट ऑफ एक्स है जो पी के बराबर होगा और सी इक्वल्स टू फोर। अब हमारे पास कंडीशंस होती हैं sum of roots and product of roots. अगर मैं रूट्स को अल्फा बीटा सपोज करूं, एक रूट को अल्फा दूसरे रूट को बीटा, तो मेरे पास कंडीशन आती है कि sum of roots alpha plus beta जो होता है माइनस बी अपॉन ए और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स होता है जो होता है सी अपॉन ए। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले ये कंडीशन लगाऊंगा प्रोडक्ट ऑफ रूट्स की, उससे प्रोडक्ट ऑफ रूट, रूट होता है सी अपॉन ए। तो जब मैं ये लिखूंगा तो उसमें मेरा एक रूट गिवन है, सेकंड रूट मेरे पास आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा product of roots alpha beta which equal to c upon a, c four है upon three, so four by three हो जाएगा। एक रूट मुझे गिवन है, one root is two by three, तो यहाँ पे अल्फा को मैं टू बाई थ्री सपोज कर लेता हूँ, अल्फा टू बाई थ्री हो गया into beta equals to four by three. तो जब मैं इसको सॉल्व करूंगा बीटा इक्वल्स टू जो टर्म लेफ्ट साइड में मल्टीप्लाई हो रही है वो दूसरी साइड डिवाइड हो जाएगी, फोर बाई थ्री डिवाइड का मतलब उसका हम रेसिप्रोकल ले लेंगे, थ्री बाई टू हो गया, तो मेरे पास यहाँ से रूट आ गया बीटा जो है, जो सेकेंड रूट है वो टू आ गया। अब मेरे पास देखिए यहाँ पे, अब मैं कंडीशन लूंगा अल्फा प्लस बीटा की, सम ऑफ रूट्स की, क्योंकि मेरे पास दोनों रूट्स आ गए। तो अब मैं कंडीशन लगाऊंगा यहाँ पे सम ऑफ रूट्स की, अल्फा प्लस बीटा जो होता है minus b upon a, minus b upon a का मतलब क्या हो गया, अगर यहाँ पे देखें माइनस बी, बी पी है तो ये हो जाएगा मेरे पास minus p upon a three. तो अब मैं जो पी की जो वैल्यू है, जो अननोन वैल्यू है, वो मैं यहाँ से फाइंड कर सकता हूँ। तो मेरे पास फर्स्ट रूट है टू बाई थ्री और जो बीटा है वो है टू, तो इसको मैं लिखूंगा two by one equals to minus p upon three. अगर मैं एलसीएम यहाँ पे लूँ तो एलसीएम मेरे पास आ जाएगा थ्री, तो ये हो जाएगा two plus six equals to minus p by three, three से थ्री कट गया, तो यहाँ पे मेरे पास है minus p equals to eight और पी इक्वल्स टू है माइनस एट, तो ये पी की वैल्यू है माइनस एट जो अननोन थी। तो एक रूट जो सेकंड रूट था वो टू हो गया और जो पी की वैल्यू है वो माइनस एट है। थैंक यू, ये इसका सोल्यूशन था।